नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि जैसे कि Agnipath Scheme जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई है। अब जो Agnipath Scheme के अंदर जो भी बच्चे शामिल होंगे उनको अग्निवीर कहा जाएगा। अब यहाँ पर एक सबसे बड़ा जो मुद्दा हमारे सामने निकल के आ रहा है कि चार साल का एक तरीके से एक सर्विस, सर्विस तो क्या कहेंगे, कॉन्ट्रैक्ट हम कहेंगे कि एक कॉन्ट्रैक्ट जॉब होगी सिर्फ चार साल की, और चार साल बाद जो अग्निवीर होंगे उनका भविष्य क्या होगा, यानी कि फ्यूचर ऑफ Agniveers क्या होने वाले हैं। इस स्कीम को लाने के पीछे सरकार का क्या मकसद था, और यहाँ पर इसके बाद जो अग्निवीर होंगे उनको लेकर क्या चिंताएं हैं, गवर्नमेंट ने उनके लिए क्या-क्या किया है और क्या कर सकती थी गवर्नमेंट, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज की डेट में अगर हम पूरी दुनिया को अगर देखते हैं, वहां की जो मिलिट्री है उनको देखते हैं, या फिर आज की डेट में जैसे जो एक युद्ध करने की जो प्रकृति है वो जिस उसके ऊपर हम अगर अपनी नजर डालते हैं तो वो कैसे चेंज हो रही है। तो यहां पर उसको देखते हुए भारत को केवल हम स्थल, जल, वायु इनके ऊपर ही नहीं बल्कि जैसे cybertech हो गया या इंटरनेट ऑफ मिलिट्री थिंग्स हो गया या फिर artificial intelligence हो गया, इन सबसे भी खतरा का सामना करना पड़ता है। अब इन सब चीजों को देखते हुए अब यहां पर जरूरत आ पड़ती है एक ऐसी Army की जो इन चीजों से डेवलप हो, न्यू न्यू इक्विपमेंट है उनसे सुसज्जित हो, नए नए के नए हथियार उनके पास, उनके पास मौजूद हो। तो उन सबको पूरा करने के लिए सरकार लेके आती है अग्निपथ योजना। अब अग्निपथ योजना में जो बच्चे इसके अंदर शामिल होंगे, जो युवा इसके अंदर शामिल होंगे, उनको कहा जाएगा अग्निवीर। और अभी जैसे गवर्नमेंट ने अग्निपथ की योजना को लेकर यहाँ पर जो वो फॉर्म्स हैं उनको, मतलब कि जो रिक्रूटमेंट है उनके लिए आवेदन इन्होंने स्टार्ट करवा दिए हैं। अब आने वाले टाइम में जो रिक्रूटमेंट जो है वो स्टार्ट हो जाएगी और इसकी प्रक्रिया सेम रह रही है। जैसे कि अग्निपथ योजना अभी आई है, जो पहले जो Army के अंदर युवा सिलेक्ट हुए करते थे तो उनमें जो रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है वो उसमें बिल्कुल भी एक परसेंट भी चेंज नहीं किया गया। सिर्फ सिर्फ एक क्राइटेरिया ये डाल दिया गया है कि चार साल की एक आपको यहाँ पर सर्विस देनी होगी और यहाँ पर चार साल के बाद पच्चीस परसेंट जो युवा होंगे उनको छोड़कर पिचहत्तर परसेंट युवाओं को वहां पर टाटा बाय बाय बोल दिया जाएगा। तो यहां पर सबसे बड़ा मुद्दा यही है। खैर, अब बात कर लेते हैं कि अग्निपथ योजना क्या है। देखिए, केंद्र सरकार ने तीनों सेनाएं, तीनों जो सेना सेवाएं हैं, जैसे कि जो हमारे सामने Army होगी, नेवी होगी, एयरफोर्स होगी, अगर उनमें भर्ती होना है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, वो है अग्निपथ योजना। उसी के द्वारा यहां पर एंट्री की जाएगी, वरना नहीं लिया जाएगा। और जहां पर इस, इस योजना में जो युवा हैं, जो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, जिनको देश के लिए सेवा प्रोवाइड करनी है, तो वो यहां पर इस स्कीम के तहत चार साल की अपनी सेवा दे सकते हैं।
Army को या फिर अपने देश को। और इसके बाद जो युवा इसके अंदर शामिल होंगे उनको कहा जाएगा अग्निवीर। और चार साल कंप्लीट होने के बाद केवल 25 परसेंट युवाओं को ही वहां पर पक्का कर दिया जाएगा, या फिर कहें कि 15 साल की एक जो एक जो नियुक्ति होती है उसके लिए उनको फिक्स कर दिया जाएगा। बाकी 75 परसेंट जो युवा होंगे उनके लिए गवर्नमेंट ने काफी सारी स्कीम्स निकाली हैं। हाँ, उसके कुछ पक्ष भी हैं, विपक्ष भी हैं, उन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या है। देखिए, ये जो योजना है वो केवल आधिकारिक रैंक से जो है उनसे नीचे जो सैन्य कर्मी है उनके लिए है, जो सेना में कमीशन अधिकारी के रूप में शामिल नहीं होते हैं। ध्यान रखना, कमीशन अधिकारी की मतलब कि जो लेफ्टिनेंट आ जाते हैं, कैप्टन, मेजर, लेफ्टिनेंट, तो यहां पर उनके लिए नहीं है ये चीजें, ठीक है। जो आपके सामने जो सिपाही लेवल पे जो भर्ती होती है उनके लिए यहां पर ये चीजों को रखा गया है। समझना ये चीज को। अभी यहाँ पर एक तरीके की जो रूमर फैल रही है कि जो लेफ्टिनेंट है वो भी चार साल के लिए नहीं, वो सीडीएस है, कंबाइंड डिफेंस सर्विस आपने सुना होगा, तो उसके थ्रू लेफ्टिनेंट की या एसएसबी होते हैं जो कॉलेज में ही जो जो कॉलेज होते हैं उनसे ही बच्चों को सिलेक्ट कर लिया जाता है, जहां पर Army आती है उनसे इंटरव्यू होता है, उन्हें एसएसबी के लिए बुला लिया जाता है। तो वहां पर उनके लिए ये चार साल की सेवा नहीं है, ये सेवा जो है वो सिपाही लेवल पे जो भर्ती होती है उनके लिए है। और यहां पर इसके लिए जो क्राइटेरिया एज का रखा गया है वो अभी साढ़े सत्रह साल से लेके तेईस साल रखा गया है। ये दो साल एक्स्ट्रा बढ़ाए गए हैं सिर्फ और सिर्फ इस स्टार्टिंग बैच के लिए। पहले यहां पर ये इक्कीस साल तक ही था, दो साल में इसमें ध्यान में रखते हुए कि पिछले दो साल से कोई भी यहां पर Army के अंदर रिक्रूटमेंट नहीं हुई है, इसलिए इक्कीस की बजाय तेईस कर दिया गया। अगली बार जब ये यहाँ पर अग्निपथ योजना आएगी तो उसमें इक्कीस ही रहेगी, इस चीज का ध्यान रखना है। ये वन टाइम के एक तरीके से एज में रिलैक्सेशन दी गई है। अब यहाँ पर अग्निवीरों के जो बेनिफिट क्या होने वाले हैं, देखिए बेनिफिट ये होना है कि चार साल बाद जो युवा जो हैं वो पिचहत्तर परसेंट में आते हैं, वो बाहर जब आएंगे, रिटायर जो होंगे, तो उनको एक लमसम अमाउंट पकड़ा दिया जाएगा 11.71 लाख रुपए का। अब ये 11.17 लाख रुपए अगर आप यहां पर देखेंगे ना तो इससे समझ जाएंगे कि पहले साल जो एक अग्निवीर होगा उसकी सैलरी होगी तीस हजार, उसमें से आप समझ लीजिए नौ हजार रुपए यानी तीस परसेंट जो है वो एक तरीके से उसका कट कर दिया जाएगा और उसमें से नौ हजार रुपए कट करके एक तरीके समझिए उतना ही प्रोविडेंट फंड समझ लीजिए उतना ही सरकार इसके अंदर ऐड कर देगी, यानी कि अट्ठारह हजार रुपए, अठारह हजार रुपए जो अग्निवीर होंगे उनके प्रोविडेंट फंड में जमा होते रहेंगे। और इवन अठारह हजार रुपए तो जमा होंगे, इसके ऊपर इंटरेस्ट भी दिया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा। और यहां पर पूरे जब पांच साल चार साल हो जाएंगे तो जो ये पांच पॉइंट जीरो दो लाख रुपए हैं, इतनी ही अमाउंट जो है वो गवर्नमेंट मिलाकर आपको पकड़ा देगी, उसके ऊपर इंटरेस्ट लगाकर वो बन जाती है eleven point seven one lakh rupees. और यहाँ पर जो सैलरी है वो आप देख सकते हैं कि पहले साल जो है वो इक्कीस हजार, दूसरे साल जो है वो तेईस हजार एक सौ, तीसरे साल जो है पच्चीस हजार पांच सौ अस्सी और चौथे साल है जो अट्ठाईस हजार यहाँ पर सैलरी हो जाएगी।
और इसके अलावा जो गवर्नमेंट ने कहा है कि 48 लाख का जीवन बीमा का यहाँ पर कवर करेंगे। अगर कोई युवा शहीद हो जाता है, जो सैनिक है वो शहीद हो जाता है, तो वहां पर उसको 1 करोड़ रुपए जो है उसका भुगतान किया जाएगा। खैर यहाँ पर किसी की शहीदी का हम माप नहीं सकते रुपए का, लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से एफर्ट किए हैं कि अच्छी अच्छी एक रकम यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाए। और 4 साल बाद जो सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट होंगे, तो उसके बाद गवर्नमेंट ने काफी सारी यहाँ पर जो अग्निवीर होंगे उनको दूसरी जॉब दिलाने में या फिर उनकी लाइफ को सही करने में काफी सारी यहाँ पर चीजें प्रोवाइड करवाई हैं, जैसे स्किल सर्टिफिकेट हो गया या ब्रिज कोर्स होंगे, वो इन चीजों को प्रोवाइड करवाए जाएंगे। अब यहाँ पर इस योजना की आवश्यकता क्यों थी, पहले तो ये समझिए। औसत आयु का कम करना, जैसे एक मीडियन जो एज होती है उसको कम करना। आज की डेट में जो हमारी Army की एज जो है वो 32 साल चल रही है, 31 से 32 साल चल रही है, यानी कि एक एवरेज होती है ना, एवरेज एज जो निकाली जाती है। मान लेते हैं कि जो हमारे देश के अंदर 100 Army पर्सन है, किसी की एज यहाँ पर 20 साल है, किसी की एज यहाँ पर 33 है, किसी की 30 है, किसी की 29 है, तो यहाँ पर एक एवरेज निकाल दिया जाता है। और एवरेज निकाल कर जो Army की जो एज निकल के आ रही है वो 31 से लेकर 32 तक निकल के आ रही है। और यहाँ पर 1962 के अंदर भारत चीन का जो युद्ध हुआ था उसमें महसूस किया गया था कि एज को कम करना बहुत ज्यादा जरूरी है और कारगिल समीक्षा समिति के अंदर इसकी इसकी आवश्यकता पर काफी ज्यादा बल दिया था। आज की डेट में अगर हम बात करते हैं, हमारे देश में 90% जो कर्मी हैं, जो फौजी हैं, जो भारतीय सेना के अंदर, वो 25 वर्ष की आयु उससे कम है, जो बहुत एक कम संख्या है हमारे देश के अंदर जो सेना की अगर हम बात करें। और 36 से 40 साल की जो एज के जो हमारे देश के अंदर सेना के अंदर है, उनकी जो संख्या वो 19% है, जो बहुत ज्यादा है, यानी इतनी ज्यादा नहीं होनी चाहिए थी, जिससे जो है हमारी जो एवरेज एज है जो Army की वो 32% निकल के आ रही है। क्योंकि अगर आपने देखा हो, चीन हो गया, पाकिस्तान हो गया, इन दोनों की अगर आपने सीमाएं देखी हो तो वो पर्वतीय इलाके हैं और वहां पर कम आयु के जो युवा हैं, जो फौजी हैं, उनकी उनकी रिक्रूटमेंट वहां पर बहुत ज्यादा जरूरी है। तो उस प्रो, आयु प्रोफाइल को देखते हुए यहाँ पर एक तरीके से जो एज है वो उसको कम करने की बात की जा रही है। तो काफी एक इंपॉर्टेंट इशू ये भी हो जाता है हमारे सामने। दूसरी बात यह है कि भविष्य के लिए एक तरीके से रेडी किया जा रहा है सोल्जर को। देखिए, युद्ध की आज की डेट में जैसे प्रकृति बदल रही है, तेजी से बहुआयामी बनती जा रही है, युद्धों के विभिन्न पहलुओं, चाहे वह साइबर हो, साइबर युद्ध हो गया, चाहे वो अंतरिक्ष युद्ध हो गया, चाहे वो सूचना युद्ध हो गया, उसमें तेजी से परिवर्तन हो रहे हैं। अब इन परिवर्तन को देखते हुए हमें भी नई नई टेक्नोलॉजी को हमारी Army के अंदर इंक्लूड करना होगा, ताकि जो है Army इन सब चीजों को निपटने के लिए तैयार रहे। तो एक तरीके से यहाँ पर ये चीजें देखी जा रही है। दूसरी चीज ये है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा। सबसे मेन पॉइंट मैं यही कहूंगा कि यहाँ पर जो है, जो गवर्नमेंट रक्षा बजट जितना प्रोवाइड करती है, उस रक्षा बजट में से मान ले कि 100 रुपया रक्षा बजट के लिए दिया गया, डिफेंस के लिए दिया गया, उस डिफेंस में से 50 रुपए जो है वो यहाँ पर पेंशन के लिए चला जाता है और इस पचास रुपए से जो पचास रुपए बच जाता है, कहा जा रहा है कि इसमें से मतलब कि पूरे में से पांच परसेंट से भी कम, यानी पांच रुपया जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर खर्चा हो रहा है। आज की डेट में जैसे हम देख रहे हैं जो विभिन्न देशों की जो सेनाएं हम देख रहे हैं वहां पर संख्या कम की जा रही है सेना की, इवन वहां पर टेक्नोलॉजी को इंप्रूव किया जा रहा है ताकि जो है लोगों का नुकसान कम हो। टेक्नोलॉजी जो है वो Army के अंदर जितनी आएगी Army उतनी ही ज्यादा स्ट्रोंग होगी। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो इतना रुपया पेंशन के अंदर जा रहा है तो वो कहीं ना कहीं इतना रुपया पेंशन में ना जाकर उसको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, नए नए इक्विपमेंट में, नई टेक्नोलॉजी जो है वो Army के अंदर इंक्लूड की जाएगी। चाहे वो Army हो, चाहे वो नेवी हो, चाहे वो एयरफोर्स हो, हर जगह पर पेंशन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ रही है। जैसे जैसे यू जो फौजी आ रहे हैं तो उनकी पेंशन के ऊपर भी जो गवर्नमेंट है पेंशन को बाहर बढ़ता जा रहा है। तो कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है वो ये पेंशन को कम करना चाह रही है ताकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जा सके। दूसरी यहाँ पर बात आती है कि इस स्कीम को लेकर चिंताएं क्या होती हैं। ये तो हमने सरकार का पहलू समझ लिया। अब आते हैं कि जो युवा है वो क्यों भड़का हुआ है, क्यों ये कह रहा है कि चार साल की स्कीम की बजाय अरे जो जो नेता हैं उनको भी चार साल के लिए, वो पांच साल के चुने जाते हैं तो उनको पांच साल के बाद पेंशन क्यों दे रहे हो, आप तो हमारी पेंशन घटा रहे हो। जहां पर एक युवा अपनी जान हथेली पे लेकर देश की सेवा करने के लिए जाता है, बहुत जिगरा चाहिए उसके लिए, उसके लिए आप चार साल चार साल निश्चित करते हो और वहां पर उसको फिर चार साल के बाद आप ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख रुपए का एक अमाउंट, छोटा सा एक अमाउंट देकर कहते हो कि जाओ भैया अपनी दूसरी जॉब ढूंढ लो। अब वहां पर कितनी सारी जो हमारे जो युवा हैं वो ये बोल रहे हैं कि हम अपने जो साथी हैं उनसे कितना पीछे हो जाएंगे क्योंकि हम किसी भी कोर्स है उसके अंदर इनरोलमेंट नहीं कर पाएंगे और इसके बाद जब हम बाहर आएंगे तो हमें दुनिया का फेस करना, वो वहां पर अलग अलग तरीके के प्राइवेट सेक्टर में जाएंगे तो अलग वहां पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इवन अगर आप देखते हो तो प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो रिटायरमेंट हुए जो हमारे जो फौजी होते हैं उनको कैसी जॉब मिली होती है, उनको वहां पर सिक्योरिटी गार्ड की ही जॉब दी जाती है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि पैंतालीस हजार जो है वो सैनिक, यानी पैंतालीस से लेकर छियालीस हजार तक जो सैनिक है वो यहाँ पर उनको भर्ती किया जाएगा। वहां पर सिर्फ और सिर्फ पच्चीस परसेंट को ही फिक्स करना, ये सबसे बड़ा इश्यू आ रहा है सबसे सबसे बड़े सामने। और युवाओं की चिंता है कि चार साल बाद जब वो रिटायर होंगे तो उनको नई नौकरी पाना बहुत बड़ी एक समस्या उनके सामने आने वाली है। और सबसे बड़ी एक जो हमारे समाज में हम देखते हैं कि Army के लिए जो सिलेक्ट होता है जो युवा, वहां पर Army में सिलेक्ट होने के बाद अब उसकी शादी की बात आ जाती है। अब यहाँ पर शादी की बात आ जाती है, अब शादी तो अब हो नहीं पाएगी इसलिए क्योंकि भैया तुम चार साल बाद उस पच्चीस परसेंट में आए कि नहीं आए, तो वो सब चीजें अब और डिले हो जाएंगी। तो सबसे बड़ा इशू यहाँ पर ये भी आ रहा है। इसके बाद कोई पेंशन का लाभ नहीं है। सबसे बड़ा रीजन मैं ये कहूंगा कि आपने जो चार साल के जो एक कॉन्ट्रैक्ट सर्विस जो लेकर आ रहे हो उसमें बच्चों को जो युवा हैं उनको आप पेंशन नहीं दे रहे हो। जब वो चार साल बाद निकलेंगे उनको ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख रुपए का एक कोई ज्यादा बड़ी रकम नहीं है। आप चार साल बाद देखिए महंगाई में कितना हिफाजा इतनी इंक्रीज हो जाएगी, फिर वो साढ़े ग्यारह लाख रुपए उसको जब मिलेंगे तो वो एक नई लाइफ वहां पर शुरू करेगा अपने लिए, अपने परिवार के लिए वो एक नई लाइफ वहां पर शुरू करेगा, तो उसको कितनी ज्यादा मशक्कत वहां पर करनी पड़ेगी। अब बात आती है कि आपने युवाओं की तो जो फौजी हैं, जो अग्निवीर हैं, उनकी तो आपने पेंशन बंद कर दी, लेकिन हमारे देश में कितने ऐसे नेता हैं, क्योंकि सबसे बड़ा इशू यहाँ पर कहेंगे कि जो बच्चे हैं ये बोल रहे हैं कि जो नेता हैं उनकी यहाँ पर पेंशन है वो क्यों आ रही है। इवन अगर आप जानते हो कि जो एमएलए जो बनता है, कोई एक दिन के लिए भी अगर एमएलए बन जाता है तो उसकी पेंशन ताउम्र के लिए बन जाती है। मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, विधानसभा की मैं बात कर रहा हूं। अब ये एमएलए अब अगर एमपी बन जाता है, अगर इसने चुनाव एमपी का लड़ा तो एमएलए की तो इसको पेंशन मिलेगी मिलेगी, साथ में इसको एमपी की भी पेंशन मिलेगी। और इसके अलावा वो एक बार एमएलए बना, वो दूसरी बार जब एमएलए बनेगा तो उसकी पेंशन में उतना ही ऐड कर दिया जाएगा, तो यहां पर उसकी पेंशन बढ़ रही है। आज की डेट में अगर मैं बात करता हूं तो हमारे देश में जो वो BJP, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, वो किसी की भी आप पार्टी ले लो, वहां पर जो करोड़पति हैं, जो मिनिस्टर्स हैं, उनकी संख्या बहुत ज्यादा है। नब्बे नब्बे परसेंट जो है वो पार्टी के अंदर, किसी भी पार्टी के अंदर ऑन एन एवरेज नब्बे परसेंट जो लोग हैं वो अच्छे खासे अमीर हैं, करोड़पति हैं, एमपी हैं, वो वो मंत्री हैं वो। तो यहां पर बात आती है कि मंत्रियों को पेंशन दी जा रही है, वो वहां पर भार बढ़ रहा है, तो वहां पर उनको कम करके बजाय वहां पर जो युवा है, जो फौजी है, वो रिटायर हो रहा है, उसकी पेंशन बंद करने का कहां से लॉजिक आता है। तो एक सबसे बड़ा यहाँ पर एक सवाल जो है युवा ये भी पूछता है हमारे सामने। अब हालांकि कोई पेंशन का लाभ प्राप्त नहीं होगा, लेकिन सरकार ने कहा है कि हम बहुत सारी चीजों को आपकी नौकरी तलाश करने में आपकी हेल्प भी करेंगे। अब यहाँ पर एक आती है कि ट्रेनिंग में रिमेनिंग अनयूटिलाइज। अब जितनी आप जो एक तरीके से एक युवा के ऊपर जो Army के अंदर आता है, आप उसके ऊपर खर्चा लगाते हो, खर्चा लगाना आपने उसके ऊपर स्टार्ट किया, उसको अपने ट्रेनिंग प्रोवाइड करी। अब वो ट्रेनिंग ऐसी आपने उसको दी कि वो टेक्निकल चीजों में उसको ट्रेनिंग मिल रही है। अब उसका नंबर जो 25% में ना आया, वो बाहर हुआ, 75% के अंदर आ गया, तो वहां पर उसकी जो टेक्निकल जो चीजें दी गई थी वो तो Army उसका सही ढंग से यूज कर ही नहीं पाई। और इवन एक सोल्जर को आप प्रिपेयर करते हो तो उसके ऊपर खर्चा कितना आता है, वो एक तरीके से वेस्ट जा रहा है। आप पेंशन बचा रहे हो, लेकिन आपने जो पिचहत्तर परसेंट जो युवा हैं उनको फौजी बनाने के लिए जो पैसा खर्च किया, जब वो रिटायर हो जाएंगे पिचहत्तर के पिचहत्तर यहाँ पर, तो इनके रुपए तो वेस्ट गए ना, तो आपने पेंशन कहां से बचा ली? एक यहाँ पर ये रीजन ये भी उठ के आता है हमारे सामने। अब यहाँ पर बात करते हैं कि सरकार क्या-क्या कदम उठा रही है अग्निवीरों के लिए। एक यहाँ पर बैंक ऋण में आसानी करी है कि अगर बैंक से अगर कोई लोन लेगा अग्निवीर तो उसके लिए बहुत ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, उसको सुविधा दी जाएगी और उसको बैंक लोन लेने में बहुत ज्यादा आसानी होगी ताकि वो अपना कोई बिजनेस स्टार्ट कर सके, ये गवर्नमेंट का कहना है। और अन्य सेवाओं में भी वरीयता दी जाएगी कि भाई जो भी हमारे देश के अंदर जो अलग-अलग सर्विसेज हैं जो वो डिफेंस के अंदर आती हैं उनके अंदर टेन परसेंट रिजर्वेशन दी जाएगी। ये टेन परसेंट रिजर्वेशन जो वो उनके लिए सीट रखी जाएगी, जॉब रिजर्वेशन रखी जाएगी, वो जो एक्स सर्विसमैन होती है उसके अलावा वहां पर दी जाएगी, ये गवर्नमेंट का कहना है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा ये स्कीम अनाउंस की गई थी कि जो nation service beyond the force service, जो अग्निपथ जो स्कीम है उसके तहत जो अग्निवीर आएंगे उनको सी ए पी एफ हो गया, असम राइफल हो गया, इनके अंदर वरीयता दी जाएगी। इवन इसके अलावा बी एस एफ हो गया, सी आर पी एफ हो गया, सी I S F हो गया, एस एस बी हो गया, एन एस जी हो गया, एस बी जी हो गया, तो यहां पर जो एज है उनके लिए छब्बीस हो जाएगी। तो एक यहां पर जो युवा है वो ये क्वेश्चन पूछता है कि अरे आप हमको हटा रहे हो, उससे बेटर तो यही है ना कि आप हमको सीधा इसी के अंदर क्यों नहीं ले लेते। भाई पिचहत्तर परसेंट के अंदर आप हम बाहर होते हैं तो यहां पर इनको सीधा यहां पर क्यों नहीं ले आते हो। आपने Army में अंदर अगर संख्या कम करनी है तो इन पिचहत्तर परसेंट को यहां पर लगा दो, तो इससे युवा नाराज भी नहीं होगा, उनको अपनी जॉब भी अच्छी खासी मिल जाएगी। और फिर जो पतन पोत परिवहन जल मार्ग मंत्रालय है उसने कहा है कि ministry of port shipping and waterways, इन्होंने अनाउंस किया है कि भारतीय नौसेना में अग्निवीरों के चार साल के कार्यकाल के पूरा होने के बाद मर्चेंट नेवी के अंदर अलग-अलग काम के अंदर उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। छह सेवाओं में उनको मतलब कि उनके लिए एक तरीके से रिजर्व चीजें रखी जाएंगी। और इसके अलावा जो अलग-अलग स्टेट हैं, चाहे वो असम है, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और भी अलग-अलग राज्य हैं, उन्होंने कहा है हम अग्निवीरों को अपनी स्टेट गवर्नमेंट के अंदर वहां पर प्रायोरिटी देंगे। अब ये बात तो बोलने की है, अब असलियत जब सामने आएगी, जब ये सब चीजें हो रही होंगी, आ, मतलब कि ग्राउंड लेवल पे ये सब चीजें हो रही होंगी, तब हम मानेंगे कि हाँ एक्चुअल में वो चीजें वर्क कर रही हैं। लेकिन अभी भी बच्चों को इसमें बहुत ज्यादा डर है अपने भविष्य को लेकर, ऑब्वियसली वो होगा ही। अब शिक्षा को लेकर यहां पर एक तरीके से राष्ट्रीय मुक्ति विद्यालय शिक्षा संस्थान ने घोषणा की कि वो रक्षा प्राधिकारों को परामर्श करके, मतलब कि वो एक तरीके से जो अग्निवीर होंगे उनको बारहवीं का सर्टिफिकेट वो जैसे तैसे उनको प्रोवाइड करवा सके, ऐसी वो बात कर रहे हैं, ऐसा वो कोई कोर्स लॉन्च करेंगे। शिक्षा मंत्रालय ने जो सेवारत रक्षा कर्मियों के लिए तीन वर्षीय कौशल आधारित स्नातक डिग्री कार्यक्रम शुरू करने का निर्णय लिया है, जो शस्त्र बलों में कार्यकाल के दौरान प्राप्त प्रशिक्षण को मान्यता प्रदान करेगा। अब इस डिग्री की कितनी ज्यादा वैल्यू होगी जब वो मार्केट में निकलेंगे जॉब के लिए, तो तभी तभी का टाइम बताया जाएगा। आगे की राह क्या हो सकती है? आगे की राह तो जैसे मैंने कहा, जैसे सीआरपीएफ, SSB, एसबीजी, एनएसजी, तो यहां पर आप जो एज बढ़ा रहे हो, बेटर ये है कि बच्चों को वहां पर आप ऐड कर दीजिए, जो सिपाही होंगे उनको वहां पर ला दीजिए। लेकिन बावजूद उसके सरकार इसके अलावा और क्या कर सकती है? सरकार ये कर सकती है कि जो अग्निवीर होंगे, जो एक लाइसेंस की जो जिस चीज के अंदर रिक्वायरमेंट होती है, आप इन अग्निवीरों को उन लाइसेंस के अंदर छूट दे दीजिए ताकि ये अपना बिजनेस कर पाए सही ढंग से।
इसके अलावा अब वहां पर जो एक टैक्स है उसके अंदर आप इनको छूट प्रोवाइड कर दीजिए, मतलब कि जो आप यहाँ पर उनके लोन अगर वो ले रहे हैं किसी कंपनी से और किसी बैंक से, तो उनके लोन के अंदर उनको छूट प्रोवाइड कर दीजिए। और ये जो अगर आप उनके इनकम टैक्स के उनके बेनिफिट के ऊपर आप उनके प्रॉफिट के ऊपर अगर उनको टैक्स प्रोवाइड कर रहे हो, टैक्स की छूट दे रहे हो, ऑब्वियसली अधिक से अधिक जो अग्निवीर हैं उनको रोजगार के अवसर यहाँ पर मिलने वाले हैं। अब इसके अलावा जो आकर्षक ब्याज दरें हैं कि भाई जो आप लोन या मतलब कि जो किसी अग्निवीर ने अगर अपनी जो धनराशि जो वो बैंक में जमा की तो उसको ब्याज दर भी अच्छा खासा दिया जाना चाहिए। आप ये गवर्नमेंट अगर उनको आप सीआरपीएफ या फिर कहें कि एसपीजी एनएसजी के अंदर अगर आप उनको इंक्लूड नहीं कर रहे हो तो कम से कम इतनी सर्विसेज तो आप उनको दे सकते हो ना, ताकि वहां पर अग्निवीर हैं उनकी एक कमाई का साधन वहां पर बना रहे। और यहाँ पर जो संस्थान है, जो उन संस्थान है, जो एजुकेशन है, जो इंस्टीट्यूट है, वहां पर जो अग्निवीर चाहते हैं कि हम उन इंस्टीट्यूट में जाके पढ़ें अपनी सेवा देने के बाद, तो वहां की उनकी कट ऑफ में छूट दी जाए, उनको वहां पर रिजर्वेशन दिया जाए, ताकि अपनी वो पढ़ाई को कंटिन्यू रख सकें और अपने जो साथी हैं जो वो कहेंगे कि हम अपने साथी से पिछड़ गए तो वो ऐसा भी ना कह सकें। खैर ये सारी बातें तो तब हमारे सामने होंगी जब ये एक्चुअल में स्कीम लागू हो रही है। अब तो ऑब्वियसली इसके फॉर्म निकल चुके हैं। जब यहाँ पर चार साल कंप्लीट होंगे तब गवर्नमेंट को देखना चाहिए कितनी सक्षम हो रही है, जो पिचहत्तर परसेंट जो अग्निवीर निकले हैं उनके लाइफ पे कितना इफेक्ट पड़ा, उनको कितनी जॉब मिल रही है, वास्तव मिल रही है, तो ये समीक्षा करने की भी तभी जरूरत है। और भी बहुत सारे उपाय हैं जो गवर्नमेंट कर सकती है। खैर उम्मीद करता हूं कि जो आज का टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को एज वेल एज चैनल को। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.